हे गाइस, मैं हूं Suraj Kanyal और स्वागत करता हूं आपका Hi Tech Bharat इस यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों बिना किसी देरी के चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम एक बेसिक सा आइडिया जानेंगे कि आप कैसे VN Video Editor इस एप्लीकेशन के अंदर वीडियो एडिट कैसे कर सकते हैं, जहां पर हम कटिंग शटिंग सीखेंगे, म्यूज़िक कैसे ऐड किया जाता है, म्यूज़िक का वॉल्यूम कैसे लो किया जाता है और ऐसी बेसिक सी छोटी छोटी चीज़ें जो है हम जानेंगे VN Video Editor application के बारे में, जहां पर आप इस वीडियो को देखने के बाद एक वीडियो एडिट जो है कर पाओगे। तो दोस्तों आइए चलिए शुरू करते हैं वीडियो। तो सबसे पहले तो आप VN Video Editor इस एप्लीकेशन को ओपन कर लीजिए। एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद यहाँ पर अगर आपको कोई भी वीडियो जो है एडिट करना है तो उसके लिए सबसे पहले तो आपको वीडियो इसमें ऐड करना होगा। तो वीडियो ऐड करने के लिए आपको सबसे पहले तो यहाँ पर आपको प्लस पर क्लिक कर देना है। प्लस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको न्यू प्रोजेक्ट पर क्लिक कर देना है। न्यू प्रोजेक्ट पर क्लिक करने के बाद यहाँ से आप जो है वीडियो ऐड कर सकते हैं अपने एडिटर में। तो जहाँ पर अगर आप जो है कुछ शॉर्ट फिल्म वगैरह बनाए तो आपका एक नहीं पाँच छः वीडियो होगा। तो हम यहाँ पर एक दो तीन चार पाँच छः, ओके सेम सेम है तो सेम सेम हटा देते हैं, और पाँच और छः। तो यहाँ पर छः वीडियो मैं ऐड कर रहा हूँ और छः वीडियो जो है ऐड हो चुकी है एक बार में। यहाँ पर आपको क्या ध्यान रखना है, जो लास्ट में जो ये है ना डायरेक्टेड बाय, ये आपको डिलीट कर देना है। डिलीट का ऑप्शन कुछ इस तरीके से आएगा, आपको इस पर एक बार टाइप करोगे तो डिलीट दिखेगा। यहाँ पर डिलीट पे क्लिक करोगे तो ये जो है डिलीट हो जाएगा। ओके, इतना होने के बाद अभी हमें क्या करना होता है एडिटिंग के टाइम कि जो एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा शॉर्ट है जो हमें नहीं चाहिए वो हमें रिमूव करने होते हैं। तो आप क्या कर सकते हैं, आप अपनी दोनों उंगलियों से जो है ना इसको जो है पहले इंक बड़ा जूम कर सकते हैं ऐसे, जहाँ पर आपको एग्जैक्ट टाइम जो है ईजिली मिल जाए। अब यहाँ पर समझो मुझे ये सीन नहीं अच्छा लग रहा, तो मैं क्या करूँगा, इस सीन ये, ये जो बीच का पार्ट है ये कैसे कट करूँगा वो मैं आपको सिखाता हूँ। तो यहाँ पर आपको एक स्प्लिट का ऑप्शन दिख रहा है, यहाँ पर स्प्लिट के ऑप्शन पर कैंची के ऑप्शन पर क्लिक करोगे तो ये जो है बीच से कट जाएगा। अब यहाँ से स्प्लिट पे क्लिक करोगे तो ये भी बीच से कट जाएगा। तो इतना पार्ट जो है अब मुझे डिलीट करना है, तो डिलीट करने के लिए यहाँ पर टैप पे क्लिक करूँगा और यहाँ पर डिलीट कर दूँगा, तो वो जो पार्ट है हट गया। ओके, इस तरीके से आप जो है एक्स्ट्रा शॉर्ट जो है जो आपको नहीं चाहिए, वेस्ट शॉर्ट है, वो आप इस तरीके से निकाल सकते हैं। और फिर यहाँ पर तो ये जो है शॉर्ट्स निकल गए, आपने एक एडिटिंग में उसमें वो कर लिया। अब समझो मैंने यहाँ पर एक शॉर्ट निकाला है, स्प्लिट स्प्लिट डिलीट। अब मुझे ये जो शॉर्ट है इसको आगे लेके जाना है, फ्रंट में लेके जाना है। ओके, तो कैसे लेके जा सकते हैं, पहले तो आपको क्या करना होगा, इसके ऊपर टैप करना होगा। टैप करने के बाद यहाँ पर एक और बार टैप करना है। टैप करने के बाद यहाँ पर आपको इसके ऊपर लॉन्ग प्रेस करके यहाँ से यहाँ लेके जा सकते हैं। ओके, तो ये एक है। और फिर यहाँ पर आपको प्लस प्लस दिख रहा होगा, ये जो प्लस प्लस दिख रहा है तो ये प्लस क्या है, प्लस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपका जो है इस तरीके से वो आएगा, चेंज होगा सीन। सीन चेंज होते टाइम अगर आपको इसका ड्यूरेशन बढ़ाना है तो यहाँ से आप इसका ड्यूरेशन भी इंक्रीज़ कर सकते हैं। समझो स्लोली स्लोली होना चाहिए तो स्लोली स्लोली होगा। ओके, तो ये भी एक है। यहाँ पर इसको नॉन कर देते हैं, हटाने के लिए नॉन पर क्लिक किया, नॉन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर हम टिक पर क्लिक करेंगे। और यहाँ पर मैट क्या है, तो मैट आपको अलग अलग ट्रांजिशन देखने मिलता है, डिज़ाइनिंग। ओके, सो आप ये भी ले सकते हैं, पर अभी हम ये नहीं डालेंगे। तो इस तरीके से आप जो है इसमें कट शर्ट एडिटिंग वगैरह कर सकते हैं। ओके, सो यहाँ पर और भी आपको ऑप्शंस देखने मिलते हैं, जहाँ पर डिलीट वगैरह मैंने आपको बता दिया। रिवर्स करना है वीडियो तो यहाँ से रिवर्स कर सकते हैं, स्लोमो करना है तो स्पीड के ऑप्शन से स्लोमो कर सकते हैं, और फिल्टर लगाना है अपनी वीडियो में तो यहाँ से आप जो है अच्छे अच्छे फिल्टर्स आपको यहाँ पर देखने मिलते हैं, जहाँ पर सुबह का टाइम हो या रात का टाइम हो आप वहाँ से इसे सेट कर सकते हैं। ओके, सो यहाँ पर एक P1 है तो ये सुबह के लिए आप यूज़ कर सकते हैं। P1 मैंने आपको एक बता दिया, बाकी आप अपने से research करके देख सकते हैं। और यहाँ पर फिर आपको दिखता है लेयर का ऑप्शन, जहाँ पर यहाँ पर क्लिक करोगे, कहाँ पर यहाँ पर क्लिक करोगे तो यहाँ से आप जो है अनगिनत लेयर ऑफ वीडियो ऐड कर सकते हैं इसके अंदर। समझो आपको इसमें VFX करना है और VFX में आपने समझो इसके अंदर तितली ऐड करनी है, फूल ऐड करना है, कुछ भी ऐड करना है तो आप ऐड कर सकते हैं। जहाँ पर यहाँ पर आप देख सकते हैं एक वीडियो ऐड हो गई, फिर अगली वीडियो आपको ऐड करना है वापस तो यहाँ पर क्लिक करें। यहाँ पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर वीडियो फोटो पर क्लिक करें। यहाँ से आप जो है समझो मैं ग्रीन स्क्रीन करता हूँ, ग्रीन स्क्रीन भी सिखा देता हूँ आपको इसमें। तो यहाँ पर आपको मैं ग्रीन स्क्रीन वीडियो ऐड कर दिया और ये जो वीडियो है दो दो वीडियो ऐड हो गई। ऐसा आप और भी वीडियो ऐड कर सकते हैं। ओके, अब ये जो वीडियो है जो हमने ऐड की थी वो डिलीट कर देते हैं पहले तो डिलीट। अब मैं आपको क्रोमा की करना सिखाता हूँ इसके अंदर। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो वीडियो है इसको मेरे को क्रोमा की करना है। तो क्रोमा की करने के लिए यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखता है क्रोमा। तो यहाँ पर आप जब इसे सिलेक्ट करोगे और क्रोमा पर सिलेक्ट करोगे तो यहाँ पर ये जो है आपको एक पिकर दिखेगा। उस पिकर को आपको लेके जाना है ग्रीन के ऊपर। जैसे ग्रीन के ऊपर लेके जाओगे तो ये जो है ग्रीन स्क्रीन बैकग्राउंड का हट जाएगा। तो इस तरीके से आप जो इसमें क्रोमा भी कर सकते हैं। और इसके अंदर अगर आपको एनिमेशन करना है तो वो भी आपको मैं बता देता हूँ। तो ये आपको अगर इसमें एनिमेशन करना है तो यहाँ पर इस वीडियो को आपको सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको की फ्रेम दिख रहा होगा, उस की फ्रेम पर क्लिक करेंगे और ये यहाँ पर आपको समझो यहाँ पर मैंने इसको इसे हिला दिया तो यहाँ पर एक की फ्रेम ऐड हुआ। अब मैं यहाँ पर आपको प्ले करके दिखाता हूँ किस तरह का ये जो बना होगा। तो यहाँ पर अब जो है की फ्रेम पर मैंने लगाया था और उसके बाद ये जो है चलने लगा। तो ये जो है की फ्रेम से आप इसमें एनिमेशन भी कर सकते हैं। और यहाँ पर अगर आपको टेक्स्ट ऐड करना है तो यहाँ से आप जो है टेक्स्ट ऐड कर सकते हैं, जहाँ पर सबटाइटल वगैरह जो भी है आप ऐड कर सकते हैं। यहाँ पर आपको टेक्स्ट का दिखता है, यहाँ पर आपको सबटाइटल का टेम्पलेट दिखता है। जहाँ पर सबटाइटल टेम्पलेट आपको यहाँ पर इस तरीके से कुछ दिखाई देंगे शुरुआत में और लास्ट में आपको जो है ऐड करना है तो कर सकते हैं। और नॉर्मल टेक्स्ट वाला यहाँ पर आपको सॉरी नॉर्मल टेक्स्ट वाला आपको यहाँ पर दिखाई देगा, जहाँ पर यहाँ पर आपको स्टैंडर्ड पे क्लिक करना है। अपर साइड में यहाँ पर दिख रहा दिख रहा था, वहाँ से आप जो है ऐड कर लिए। ऐड करने के बाद यहाँ से आप जो है कुछ लिखे और लिखने के बाद उसमें जो है उसके अंदर आप कर सकते हैं। सूरज लिखा, उसके अंदर फिर आप जो है अलग अलग फॉन्ट्स ऐड कर सकते हैं। यहाँ से यहाँ पर क्लिक करोगे तो यहाँ से आप जो है इसको कलरिंग कर सकते हैं। यहाँ पर इसको जो है आप और अट्रैक्टिव बना सकते हैं, जैसे कि आप यहाँ से कलर विलर ऐड कर सकते हैं और यहाँ से आप जो है इसको स्ट्रोक, शेडो, बैकग्राउंड और ओपेसिटी लगा सकते हैं। ओके, तो ये सब सेटिंग है, तो ये भी आपको मैंने बता दिया। अब यहाँ पर हम बैकग्राउंड म्यूज़िक ऐड करते हैं, तो यहाँ पर हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ से आप जो है वॉइस ओवर कर सकते हैं, डबिंग कर सकते हैं। यहाँ से आप इफेक्ट्स ऐड कर सकते हैं, साउंड इफेक्ट्स होते हैं शॉर्ट फिल्म में वो, और यहाँ से आप जो है बैकग्राउंड म्यूज़िक ऐड कर सकते हैं। तो बैकग्राउंड म्यूज़िक ऐड कर देते हैं। तो यहाँ से हम जो है, I am sorry, यहाँ से हम जो है एक वीडियो ले लेंगे। ओके, सो ये वाली वीडियो ले लेंगे, नो सॉरी ऑडियो ले लेंगे, ये वाली पाँच मिनट की, जहाँ पर यहाँ पर जितनी बड़ी आपकी वीडियो होगी उतनी मिनट की वीडियो आपको यहाँ पर से यहाँ तक दिखेगी। जहाँ पर यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ से आपको सिलेक्ट करना है कौन सा पार्ट आपको सही लगता है ऑडियो का, और यहाँ पर से आप जो है इसका वॉल्यूम सेट कर सकते हैं अपनी वीडियो के हिसाब से। और यहाँ पर आपको फिर टिक पर क्लिक कर देना है। टिक पर क्लिक करने के बाद यहाँ से आपका जो ऑडियो है आ चुका है। जहाँ पर यहाँ पर अगर आपको ऑडियो को और सेट करना है और चेंज करना है, मतलब उसका वॉल्यूम, तो यहाँ पर आप क्लिक करके यहाँ से आप जो है उसका वॉल्यूम जो है सेट कर सकते हैं। ओके, और डिलीट करना है तो डिलीट का ऑप्शन यहाँ पर दिख जाता है। तो यहाँ से आप जो है बैकग्राउंड वॉइस कम कर दीजिए। शॉर्ट फिल्म में बैकग्राउंड वॉइस कम ज़्यादा ही होता है। तो इस तरीके से आप जो है पूरा एप्लीकेशन मैंने आपको सात मिनट के अंदर, आठ मिनट के अंदर समझा दिया, जहाँ पर आपको एक बेसिक सा एक आइडिया भी मिल गया होगा और एप्लीकेशन में क्या-क्या चीज़ें होती है वो भी आपको एक बेसिक सी चीज़ें पता चल गई होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को ज़रूर से ज़रूर लाइक करेगा, नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, क्योंकि ऐसे इंफॉर्मेटिव वीडियो हम लाते रहते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।